अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान वेस्ट टेस्ट इंग्लैंड में पाकिस्तान की टीम शुरुआत में ही मुश्किलात का शिकार शिकार थी, मगर पाकिस्तानी गेंदबाज ने दिल जीत लिए, मुखालिफ बल्लेबाज को हैरान कर दिया। गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक करें और इसका कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें और ये दिलचस्प वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, पाकिस्तान माबैन इंग्लैंड के इस मैच में पाकिस्तान की टीम शुरू से ही मुश्किलात का शिकार रही, क्योंकि हारिस रऊफ़ के बाद नसीम शाह भी इंजर्ड हो गए और वो दूसरा टेस्ट नहीं खेल रहे हैं। पाकिस्तान टीम में अबरार की वापसी हुई, जबकि फ़हीम अशरफ स्क्वाड में शामिल हैं और नवाज़ भी स्क्वाड में शामिल हैं। ताहम पाकिस्तानी गेंदबाज की जितनी तारीफ़ की जाए यहाँ कम है। जिस तरह उसने कहा था मुझे रोकना मुश्किल हो जाएगा, आज उस तरह ही इंग्लैंड की टीम बेबस रही और मुश्किलात में रही। इबरार की बात करें तो उसने आज पहले ओवर में ही एक खिलाड़ी को आउट किया और इंग्लैंड के 38 स्कोर पर उनके एक खिलाड़ी को चलता किया और उसके बाद इंग्लैंड के बेन डक खिलाड़ी को 121 स्कोर पर चलता किया, जो कि जारहाना बल्लेबाजी का मुजाहरा कर रहे थे। एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया उसको। इबरार अहमद की गेंदों में काफ़ी स्विंग नज़र आई और सही माना में आज इबरार ने अपनी क्लास साबित कर दी। तो दोस्तों इंशाल्लाह इस मैच को हम जीतेंगे और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इबरार ने सात खिलाड़ियों को शिकार किया और जाहिद महमूद ने तीन खिलाड़ियों को शिकार किया। दो ही बल्लेबाजों ने पूरी इंग्लैंड को हिला दिया। आज चाहते हैं इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।